असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हम आईशा और मेरे चैनल आईशा के गिलाइट में आपसे का स्वागत है आज हम बनाएंगे इस तरह से यहाँ पर मैंने सभी स्पोंच को रेडी कर लिया है इससे हम टूपियर केक बनाएंगे यह मैंने 1.5 इंच का टीन लिया है और यह मैंने 1 अजिदा इससारे में बनी आट्यूड को एकटिन लिया है और इस तरह के घर के ही डिबो को इस्तिमाल करके मैंने ओलिया है- यह हर के ही बॉल से हम इस तरह का मैंने पिनाटा डेडी पिनाटा के लिए मैंने इसको रेडी किया है तुद शाये जल गया है यह ऐ लेक् layszony पर मैं आपको बताते हूं कि इस तरह से मैंने सभी केक्स को रेडी कर लिया है यहाँ पर मैंने सभी केक्स को लाइनिंग कर लिया है यहां पर मैंने 418 ग्राम पानी लिया है और उसमें 2 ग्राम केक जिल को याने एम जिल को एड़ किया है और इसमें मैं आप देख सकते 6500 ग्राम प्रेमिक्स लूँगी जिससे मैं 2 किलो का केक बनाओंगी यहां पर रेड वेलवेट का जो स्पोंज बताया है उसका वीडियो हमने पहले ही अपलोड किया है जिससे हमने पिनाटा केक बनाया था 6500 ग्राम प्रेमिक्स और 400 ग्राम पानी से हमने यहां पर 1 किलो 60 ग्राम जितना बैटर बन चुका है जिसे हम इस तरह से 2 तीन में हम इसे डिवाइट कर लेंगे यहाँ पर एक टीन में मैंने 300 ग्राम बैटर को और एक टीन में 400 ग्राम बैटर को पोर किया है और अच्छी तरह से टैप करके मैंने इसे 8 इंच के टीन को मैंने OTG में बेग करने रखा है बाकी के बैटर्स आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस टीन में इस तरह से सभी केक को एक साथ ही बेक करने के लिए रख दिया है जो छोटे केक्स है और इनके साथ में रखे हुए केक की मेजरमेंट मैं आपको उसी केक में बताऊंगी यहाँ पर यह वेनिला फ्लेवर का केक है और यह सभी केक 3 केजी के हैं इसलिए मैंने इस तरह से यहाँ पर वाइड गनाश को रेड़ी कर लिया है आप यहाँ पर देख सकते हैं 100 ग्राम क्रेम को लिया है और 80 ग्राम मैंने यहाँ पर वाइट चॉकलेट को मिल्ट कर लिया है यहाँ पर हमें केक के अंदर की फिली इस गनाश को एड़ करना है तो हमें यहाँ पर इसे चांद कर लेने की भी ज़रूरत नहीं है आप यहाँ पर देख सकते हैं 45 ग्राम के टीन को मैंने इस तरह से चांद के लिए 12 बारा का बोड लिया है इसी पर मैंने इस तरह से इसको कट करके अरेंज किया है अब हमारा गनाश भी यहाँ पर थंडा हो रहा है इसलिए यहाँ पर यह केक जला नहीं है थोड़ा एक्स्ट्रा बेक हो गया है अगर थोड़ा एक्स्ट्रा बेक होता है तो हमें थोड़ी ज्यादा सोकिंग करनी पड़ती है और यह हमेशा नहीं होता कभी कबार ही हो जाता है यहाँ पर ज्यादा केक बेक करने के लिए रखा हुआ था और एक साथ ने आपको बताया कि मैंने एक साथ ही सभी स्पोंज को बनाने के लिए रख दिया था जब भी वेनिला केक हो तो इस तरह से आप क्रीम में मिल्क पावडर और गनाश को एड़ करें जिससे क्रीम की टेस्ट वहुत ही अच्छी हो जाती है यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटे केक को मैंने प्लेट पर ही क्रम कोट किया है और यहाँ पर आप एक और बात का द्यान रखें कि जब भी इस तरह के प्लेन वेनिला फ्लेवर का केक बनाना हो तो आप दूद को अच्छी तरह से गरम करें और उसमें थोड़ा सा थोड़ी सी शक्र को भी एड़ करें और इस से ही इस केक को सोक करें आप अगर दूद में शक्र नहीं मिलाना चाते हैं तो थोड़ा सा गनाश ही एड़ कर दे चैनिला केक होने की वज़ा से ये ज्यादा ही मीटा होता है क्यूंकि क्रीम और स्पॉंज दोनों भी मीटे ही होते हैं तो ये एक बात का और भी ख्याल रखना जरूरी है कि हमें सोक करने के दूद में बहुत ही कम चीनी को आड़ करें आप यहां पर देख सकते हैं ये कितना टॉल केक ही बन चुका है आप यहां पर देख सकते हैं बड़े वाले केक स्पॉंज को भी में सेम ट्रेक से ही रमकोट कर रही हूं और यहां पर आप देखिए लेर पर इस तरह से गनाश को आड़ करें वाइट चोकलेट को आड़ करें पर स्टमर को हम पर इतना भरोसा होन का था और उन्होंने मुझे सुबा दस बजे का पहले टाइम दिया था फिर ग्यारा वजे फिर बारा वजे वजे केक को रात में ही मैंने क्रम कोट करके रख दिया था पर पिनाटा मुझे सुबा में ही बनाना था और पिनाटा मेरा रेडी होल गया पर रंडे होने की जाली गई जिस वज़ा से मैं यहाँ पर केक की क्रीम बीट करने में मुझे इनाटा में मुझे ज़्यादा क्रीम की तो जरूरत नहीं थी पर लाइट जाने की वज़ा से इन केक को मुझे बनाने में बहुत ही दिक्कत लो गई कस्टमर को लाइटिंग राउन चाहिए था तो मैंने इसमें लाइटिंग को भी अटेज कर दिया कटिंग का टाइमिंग साड़े साथ का था और पाउने साथ बजे ही शाम में लाइट मेरे यहाँ पर आई तो मैंने उसी के बाद इस केक को अच्छी तरह से फिनिशिंग दी पर कहते हैं ना मेहनत करने वाले की कभी हार नहीं होती तो यहाँ पर मेरे साथ भी यह अच्छा ही इंसिडेंस हो गया एक एक मुझे कहीं दूर नहीं देना था मेरे ही फ्लोर पे देना था तो मुझे जादा कुछ टेंशन भी नहीं थी और पहली बात तो वो जिनोंने मुझे ओर दिया था उन्हें ही मुझे पर भरोसा था के मैं उनके लिए अच्छा ही केक बना कर दूँगी और यही भरोसा होता है जो हम कमाते हैं कस्टमर इसके साथ ही मैंने इस तरह से फटाफट से क्रीम बीट करके यहाँ पर अच्छी तरह से आइसिंग कर ली है और हलकी क्रीम में आप देख सकते हैं मैंने सिर्फ वाइड क्रीम से ही केक को कवर किया है और पैलेट नैफ पे हल किसी क्रीम को लेकर थोड़े से डॉट डॉट डेकर ही मैंने केक को पिंक कलर का शेड दिया है जब हम इस तरह के केक्स रेडी करते हैं तब हमारी क्रीम बहुत ही सॉफ्ट होती है पर अलहमदिलिल्ला ऐसा हुआ वो क्रीम भी अच्छी तरह स्टीफ हो गई जब तक कि मैंने दुसरा केक बनाया आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से मैंने इस पर इस क्राउन को अरेंज किया है और इस लाइट को इस तरह से केक के पीचे की तरफ सेड भी कर लिया है यहाँ पर मैंने बड़े गल का नाम लगाया है और इस पर कुछ परल कलर के बॉल्स को भी मैं रिंकल कर रही हूँ बेबी शावर की लाइटिंग स्पेसर की वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की वी है उसमें मैंने स्पेसर में किस तरह से फोटो को स्टिक करें यह बताया है जब मैंने इस तरह से लाइटिंग स्पेसर रखा था तो नीचे का बेस मेरा दिख रहा था इसलिए मैंने इस बा वहाँ पर देख सकते हैं rotating table, lighting spacer, lighting crown और बड़ेकल का customized नाम इस तरह से सभी चीज़ों को मैंने कुछ ही minutes में arrange कर दिया है वहाँ पर जो guest आये थे वोनों ने भी मुझे personally मिलकर मेरे cake की तारीफ की तो वो भी मेरे लिए एक plus point था फिल्दी जल्दी में मैं यहाँ पर weight लेना भूल गई पर over weight बन जाता है उससे कम नहीं अल्ला आफीज